जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर 24 जनवरी 2021 का Current Affairs. तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों आज का वीडियो शुरू करने से पहले हम आपके लिए बता दें कि Unacademy लेकर आया है आपके लिए यहाँ पर Free Plan, जिसमें आपको एमपी के टॉप एजुकेटर से पढ़ने का सुनहरा मौका है। 500 से भी ज़्यादा फ्री लाइव क्लास है आपके लिए यहाँ पर, और यहाँ पर आपके 20,000 प्रैक्टिस क्वेश्चन है, एमसीक्यू लाइव एमसीक्यू यहाँ पर आपके लिए उपलब्ध है Free Plan में। इन सभी Free Plan को एक्सेस करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले Unacademy ऐप डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से, फिर आपको सिलेक्ट करना है गूगल MPPSC एंड व्यापम। फिर आपके लिए यहाँ पर एक रेफरल कोड आपसे पूछा जाता है तो आपको SUMITJAIN referral code use करना है। SUMITJAIN referral code use करें। फिर इसके बाद हम आपके लिए बता दें कि दोस्तों एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज है यहाँ पर 2020 से प्री के लिए जो भी तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए Unacademy आप सबके लिए लेकर आया है पाँच दिन का मेगा प्री एमसीक्यू फेस्टिवल है आपका जो है तेईस जनवरी से सत्ताईस जनवरी ताकि इसमें होंगे आपके दिन में 50 से भी ज़्यादा लाइव सेशन और एमपी के टॉप एजुकेटर के द्वारा इसमें पूरा सिलेबस कवर किया जाएगा MPPSC pre and other MP exam के लिए। और यहाँ पर दोस्तों ये बहुत ही अच्छा चांस है अपनी तैयारी के लिए, तो आज ही आप इसको एनरोल करें। इसके बाद आपके लिए यहाँ पर अपनी जो है तैयारी को मजबूत करने के लिए अगर आप मॉक टेस्ट ढूंढ रहे हैं तो यहाँ पर Unacademy लाया है आपके लिए मॉक टेस्ट, जिसमें यहाँ पर टॉप थ्री विनर्स के लिए यहाँ पर Unacademy के द्वारा एक महीने का फ्री सब्सक्रिप्शन दिया जाता है। आज ही अपनी जीत की तैयारी दर्ज करें Unacademy के साथ। इसके बाद आपके लिए हम बता दें Unacademy के प्लस बैच के बारे में, जो कि आपको बहुत ही ज़रूरत से भी ज़्यादा आपके लिए परफेक्ट है। यहाँ पर Unacademy के साथ आप अपनी तैयारी मनपसंद बैच को ज्वाइन करके कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको ये सारे जो बैच हैं यह आपके कुछ बैच जो हैं स्टार्ट हो गए हैं और कुछ बैच यहाँ पर स्टार्ट होने वाले ही हैं। तो आइए जानते हैं, यहाँ पर हम आपके लिए बता दें जो भी प्री 2020 क्लियर करना चाहता है तो ध्यान से सुनिए। यहाँ पर Unacademy लेकर आया है आपके लिए यहाँ पर आपकी तैयारी के लिए साठ दिन का एक क्रैश कोर्स है, जिसमें आपको एक रिवीजन बैच में होंगे लाइव थ्योरी रिवीजन दिन में और रात में आपके यहाँ पर लाइव एमसीक्यू रिवीजन होंगे, यहाँ पर ये रात में होंगे। और इसके बाद दोस्तों दूसरा जो बैच है इसमें होंगे आपके daily subject wise daily subject wise MCQ live revision हर दिन। और इन दोनों बैच में आपको 20 से भी ज़्यादा फुल मॉक टेस्ट यहाँ पर मिलेंगे, पीडीएफ नोट्स भी यहाँ पर आपके लिए मिलेंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर ऊकला के द्वारा जारी 2020 global internet speed test index में एक सौ उनतालीस देशों में भारत कौन से स्थान पर रहा है?
तो एक सौ उनतालीस देशों में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो एक सौ उनतीसवें स्थान पर रहा है। विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर है। यहाँ पर देख लेते हैं थोड़ी सा विस्तृत में कि उकला के द्वारा जारी 2020 global internet speed test index में एक सौ उनतालीस देशों में भारत एक सौ उनतीसवें स्थान पर रहा है, जबकि ब्रॉडबैंड स्पीड के मामले में एक सौ छिहत्तर देशों में भारत पैंसठवें स्थान पर रहा है, जबकि कतर मोबाइल इंटरनेट स्पीड में दक्षिण कोरिया और यूएई को पछाड़कर पहले स्थान पर आ गया है। अगला क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन है नीति आयोग के द्वारा जारी इनोवेशन इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में कौन सा राज्य दोबारा देश के सबसे नवाचारी, इनोवेटिव और प्रमुख राज्य के रूप में पहले स्थान पर रहा है? तो कौन सा वह राज्य है आपके लिए बताना है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर है दो और दो का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर तीन, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। कर्नाटक आपका यहाँ पर सही आंसर है। देखिए, नीति आयोग के द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में कर्नाटक राज्य दोबारा देश के सबसे नवाचारी, इनोवेटिव बेटक और प्रमुख राज्य के रूप में पहले स्थान पर रहा है, जबकि राज्यों में कर्नाटक और केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली ने पहला स्थान पाया है। इस इंडेक्स 2020 में कर्नाटक ने बयालीस दशमलव पाँच का स्कोर यहाँ पर हासिल किया है, यह याद रखना। अगला क्वेश्चन की बात करें यहाँ पर क्या है कि डीआरडीओ ने किस मंत्रालय के साथ भू खतरा प्रबंधन के लिए फ्रेमवर्क एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर तीन और तीन का जो सही आंसर है वह है आपका क्या है राइट आंसर? यहाँ पर राइट आंसर है सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय। विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर है। यहाँ पर देख लीजिए, सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने हाल ही में सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के साथ भू खतरा प्रबंधन के लिए फ्रेमवर्क एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसके तहत दोनों भू खतरा प्रबंधन से संबंधित पारस्परिक लाभ के विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग भी करेंगी। अगला क्वेश्चन है क्या है कि प्रसिद्ध भजन गायक नरेंद्र चंचल का हाल ही में कितने वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है? तो इनका निधन हो गया है, कितने वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया यह आपके लिए बताना है। तो कितने वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया, तो आपका सही आंसर है अस्सी वर्ष। विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर है। यहाँ पर देख लेते हैं थोड़ी सा कि प्रसिद्ध भजन गायक थे नरेंद्र चंचल और इनका हाल ही में 80 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। इन्होंने बचपन माता रानी के भजन गाते हुए बिताया था, उनके भजन घर घर मशहूर हुए हैं। इनका जन्म 16 अक्टूबर 1940 को अमृतसर में एक धार्मिक पंजाबी परिवार में इनका जन्म हुआ था। 16 अक्टूबर और 1940 यह याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि श्रीलंका के किस तेज गेंदबाज ने हाल ही में फ्रेंचाइज क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो वह कौन है वह क्रिकेटर? तो आपका सही आंसर है लसित मलिंगा। लसित मलिंगा विकल्प नंबर चार, विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। यहाँ पर देख लें क्या है कि श्रीलंका के तेज गेंदबाज हैं लसित मलिंगा ने हाल ही में फ्रेंचाइज क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। उन्होंने बेहतरीन 12 साल के लिए मुंबई इंडियंस फ्रेंचाइज के प्रशंसकों प्रशंसकों और अंबानी परिवार और अन्य सभी सहयोगों को धन्यवाद दिया है। वे वर्ष 2008 के बाद से मुंबई इंडियंस आईपीएल फ्रेंचाइज का हिस्सा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है कि जनजातीय कार्यालय मंत्रालय और किस सॉरी जनजातीय कार्य मंत्रालय और किस राज्य सरकार ने संयुक्त रूप से प्रवासी श्रमिकों के लिए श्रम शक्ति डिजिटल डेटा सॉल्यूशन और ट्राइबल माइग्रेंट सेल की शुरुआत करने की घोषणा की है? तो यह घोषणा की है गोवा सरकार। विकल्प नंबर आपका चार, यहाँ पर विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। यहाँ पर देख लें कि गोवा सरकार और जनजातीय कार्य मंत्रालय ने संयुक्त रूप से प्रवासी श्रमिकों के लिए श्रम शक्ति डिजिटल डेटा सॉल्यूशन और ट्राइबल माइग्रेंट सेल की शुरुआत करने की घोषणा की है। साथ ही जनजातीय कार्य मंत्रालय ने गोवा में जनजातीय शोध संस्थान, जनजातीय संग्रहालय, वन धन केंद्र और जनजातीय महोत्सव को भी यहाँ पर मंजूरी दे दी है। अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ ने हाल ही में किस राज्य के तट से स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन का सफल उड़ान परीक्षण किया है? गोवा, बिहार, झारखंड, ओडिशा। तो आपका विकल्प नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है, ओडिशा राइट आंसर है। देखिए डीआरडीओ ने हाल ही में उड़ीसा राज्य के तट से हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के हॉक वन विमान के जरिए smart city sorry smart anti airfield weapon का सफल उड़ान परीक्षण किया है। इस स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन का डिजाइन और विकास डीआरडीओ के हैदराबाद स्थित रिसर्च सेंटर इमारत आईसीआई द्वारा स्वदेशी तौर पर किया गया है। और अगला क्वेश्चन है कि तेईस जनवरी को तेईस जनवरी को पूरे भारत में किसकी जयंती मनाई जाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है क्या है राइट आंसर? तो आपका सही आंसर है नेताजी सुभाष चंद्र बोस। जयंती मनाई जाती है तेईस जनवरी को पूरे भारत में। यहाँ पर देख लीजिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस तेईस जनवरी को पूरे भारत में नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती मनाई जाती है। उनका जन्म याद रखना है आपके लिए, इनका जो जन्म हुआ था वह तेईस जनवरी अठारह को कटक में हुआ था। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जन्म जयंती के लिए उनके जन्म स्थान संग्रहालय को खास तरीके से सजाया गया है और यह भी आपके लिए याद रखना है, यह उनकी 125वीं जन्म जयंती है नेताजी सुभाष चंद्र बोस। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने डोनाल्ड ट्रंप के राष्ट्रपति काल में महत्वपूर्ण पदों पर रहे 28 अधिकारियों पर प्रतिबंध लगा दिया है? किसने यह प्रतिबंध लगाया है, यह आपके लिए बताना है। चार विकल्प यहाँ पर उपलब्ध हैं और चीन आपका सही आंसर है। यहाँ पर देख लें, अमेरिका में जो बाइडेन की शपथ लेने के बाद हाल ही में चीन ने डोनाल्ड ट्रंप के राष्ट्रपति काल में महत्वपूर्ण पदों पर रहे 28 अधिकारियों पर प्रतिबंध लगा दिया है, जिसमें पूर्व विदेश मंत्री माइक पोम्पियो और पूर्व सलाहकार जॉन आर बोल्टन का नाम भी है। चीन ने कहा है कि इन अधिकारियों ने बीजिंग की संप्रभुता का उल्लंघन किया है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में किस बैंक पर आरबीआई को देरी से सूचित करने पर दो करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो यह लगाया है स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक पर। विकल्प नंबर चार आपका विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक पर आरबीआई को देरी से सूचित करने पर दो करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। आरबीआई ने कहा है कि बैंक पर आर्थिक जुर्माना आरबीआई धोखाधड़ी कमर्शियल बैंकों पर बैंकों और चुनिंदा वित्तीय संस्थानों द्वारा वर्गीकरण और सूचित करना। दिशा निर्देश 2016 के कुछ निर्देशों का पालन नहीं करने के चलते यह जुर्माना लगाया गया है। दो हजार करोड़ रुपए का यह जुर्माना यहाँ पर लगाया गया है, याद रखना है। Chartered chartered standard chartered bank पर। अगला क्वेश्चन है, क्या है? ये है आपका पिछले वीडियो का चैलेंज प्रश्न। मेट्टूर बांध किस नदी पर बांधा गया है, यह बताना था। तो बहुत सारे लोगों ने इसका सही आंसर बताया था। क्या बताया था? विकल्प नंबर बी कावेरी। कावेरी आपका यहाँ पर सही आंसर है। कावेरी नदी जो है इस पर मेट्टूर बांध बांधा गया है। अगला क्वेश्चन की बात करें आज का चैलेंज प्रश्न की, तो भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र है। तो भारत का पूछा, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र है नरोरा उत्तर प्रदेश, तारापुर महाराष्ट्र, कलपक्कम तमिलनाडु, का, काकरापार गुजरात। ये चार विकल्प आपके हैं। आंसर बनता है अगर आपसे तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। अगर आप MPPSC की तैयारी करने की सोच रहे हैं तो अभी ज्वाइन कीजिए फाउंडेशन बैच कोर्स, जिसमें आपको यहाँ पर फ्री लाइव यहाँ पर लाइव क्लास भी है, पीडीएफ नोट्स भी हैं और यहाँ पर वीकली मेगा क्विज भी आपके लिए उपलब्ध हैं। ये आपका जो बैच है छब्बीस जनवरी से जो है शुरू हो रहा है, तो इसको आज ही आप ज्वाइन कर लें। लिंक है सारे बैच की जो है डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, तो वहां से आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बाद आप ऑलरेडी रिविजन कर रहे हैं और रिविजन कोर्स ढूंढ रहे हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पर संपूर्ण ज्ञान रिवीजन कोर्स है, जिसमें आपको ये संपूर्ण ज्ञान रिवीजन कोर्स है जिसमें आपको मिलेंगे यहाँ पर 270 से भी ज़्यादा रिकॉर्डेड सेशन ऑल सब्जेक्ट से संबंधित और यहाँ पर एमपी के टॉप एजुकेटर हैं। लाइव क्लास है, साठ दिन का है कोर्स है, छब्बीस जनवरी सॉरी चार जनवरी से स्टार्ट हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर जो है संकल्प MPPSC 2020 के लिए इसमें आपको जो है डाउट क्लियर सेशन होता है। यहाँ पर आपका एमपी के टॉप एजुकेटर के माध्यम से आपका जो भी डाउट रहता है वह आप तक सीमित नहीं रहता है, उसका सॉल्यूशन भी किया जाता है लाइव क्लास के माध्यम से। यहाँ पर एक और है, अपने सपनों को साकार करने के लिए Unacademy लेकर आया है स्वप्न पूर्ति कोर्स है, जिसके माध्यम से यहाँ पर स्वप्न पूर्ति MPPSC मुख्य परीक्षा के लिए 35 दिन का यह बैच कोर्स है। Answer writing practice test Hindi medium के माध्यम से लाइव क्लास यहाँ पर है, पीडीएफ नोट्स हैं वीक और वीकली मेगा क्विज है और आंसर राइटिंग सीरीज भी यहाँ पर उपलब्ध है। तो मेंस की तैयारी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण यह बैच है, आपका पैंतीस दिन का है, तो आज ही आप स्वप्न पूर्ति बैच को ज्वाइन करें। इसके बाद यहाँ पर जान लेते हैं Unacademy के सब्सक्रिप्शन के बारे में। तो सबसे पहले Unacademy ऐप डाउनलोड करना है, सिलेक्ट यहाँ पर आपके लिए सिलेक्ट करना है MPPSC एंड व्यापम। इसके बाद आपके लिए प्लस पर क्लिक करना है। फिर इसके बाद आपको गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करना है। इस प्रकार ये जो है कोर्स की प्राइस आ जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये प्राइस है, एक महीने का कोर्स है, तीन महीने का, छह महीने का, बारह महीने का, चौबीस महीने का ये कोर्स है। दस परसेंट डिस्काउंट भी आपके लिए यहाँ पर उपलब्ध है। SUMITJAIN रेफरल कोड यूज करना है, SUMITJAIN रेफरल कोड यूज करें और दस परसेंट डिस्काउंट पाएं। तो फिर देर किस बात की, आज ही आप Unacademy ऐप डाउनलोड कर लें और अपनी परीक्षा को बहुत ही मजबूत बनाएं Unacademy के साथ। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है Unacademy ऐप की, प्ले स्टोर से आप इसको आज ही डाउनलोड कर लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोगों के लिए धन्यवाद। जय हिंद।